हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आपको पता है कि SSC MTS हवलदार परीक्षा 2023 अप्रैल महीने से शुरू हो रही है, इसलिए फटाफट से तैयारी में जुट जाओ। आपके लिए यहाँ पे रोज़ाना वीडियो करवाया जाता है SSC MTS का, तो जिसने भी अभी तक इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, SSC MTS हवलदार का रोज़ाना वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। दोस्तों आज के वीडियो में अपने पहला प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करेंगे। इस प्रैक्टिस सेट में जीके और जीएस के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन लेकर आया हूं आपके लिए, और बिल्कुल रियल पेपर वाला क्वेश्चन है और 100% यहाँ से क्वेश्चन फंसेगा आपके एग्जाम में। तो पूरा प्रैक्टिस सेट अटेंड कीजिएगा, लास्ट में अपना स्कोर भी हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन पेपर आपके स्क्रीन पे आ गया है। उससे पहले जिन्होंने भी अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को जितने भी देख रहे हैं एक साथ लाइक बटन दबा दीजिए और शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए। फर्स्ट क्वेश्चन आज का, प्रथम विधि का निर्माता कौन है? Who is the first law maker. साथ साथ में आप सभी को हर क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बताना है और सभी के आंसर लास्ट में कमेंट में पढ़ता हूं, इसलिए सभी कमेंट जरूर करें हर क्वेश्चन का आंसर अगर आपको आता है तो। प्रथम जो विधि के निर्माता है ना, वो मनु को कहा जाता है, इसलिए आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। जिन्होंने भी आंसर किया है ऑप्शन ए, उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दो है, नागानंद का रचनाकार कौन था? Who was the creator of Naganand. Naganand का रचनाकार आपसे पूछा है, तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। अगर आप आंसर कर रहे हैं हर्षवर्धन के साथ तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। नागानंद का रचनाकार था हर्षवर्धन, ठीक है, option B is the right answer. Next question आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर तीन है, किसने इक्तादारी प्रथा को चलाया था? Who carried out the iqtadari system. जो इक्तादारी सिस्टम था उसे कैरिड आउट किया था दोस्तों इल्तुतमिश ने। तो यहाँ पे जिनका भी आंसर आ रहा है कमेंट में ऑप्शन सी इल्तुतमिश, तो आपका आंसर यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। सभी आंसर कमेंट जरूर कीजिए। अगला क्वेश्चन है, खारे जल की जो झील है जिसका नाम है वॉन झील, ये कहाँ पे स्थित है? Where is the salt water lake Van lake located. तो इसका आंसर बताइए क्या होगा राइट। अगर आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन डी को तुर्की में, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। जी हाँ, खारे जल की जो झील है वॉन झील, ये तुर्की में स्थित है, तो option D is the right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर पाँच आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन में पूछा है कि संविधान सभा के प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी, ये बताना है। What was the number of members in the drafting committee of the constituent assembly. तो जो प्रारूप समिति थी उसमें सदस्यों की टोटल संख्या थी सात। अगर आपने आंसर दिया है ऑप्शन बी को तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, बताइए क्या होगा इसका आंसर। ब्रह्मा को प्राचीन भारत में क्या कहा जाता था? What was Brahma called in ancient India? जो ब्रह्मा को प्राचीन में, प्राचीन भारत में जो है ना गोल्ड लैंड यानी कि स्वर्ण भूमि के नाम से जाना जाता था। तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी किया है उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पिंड जो है वो क्या कहलाते हैं? What are the objects that revolve around the sun? देखिए सूर्य के जो चारों ओर घूमते हैं पिंड उन्हें हम प्लैनेट्स बोलेंगे, ग्रह, ठीक है। तो अगर आंसर आप कर रहे हैं ऑप्शन ए को तो आपका आंसर यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, इनमें से कौन सा एक आग्नेय शैल का उदाहरण है? आग्नेय शैल का। Which of the following is an example of an igneous rock? तो यहाँ पे इग्नियस रॉक बताना है हमें एग्जाम्पल में। तो ग्रेनाइट जो होता है वो आग्नेय शैल इग्नियस रॉक का एक एग्जाम्पल होता है। तो अगर आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन बी ग्रेनाइट को तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? What is called the safety valve of nature? Safety valve of nature is called volcano. जो ज्वालामुखी होता है उसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहते हैं। ऑप्शन बी जो भी आंसर दिए हैं कमेंट में उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, बताइए क्या आंसर होगा। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? Victoria waterfall is लोके is related to which river? Victoria जो जलप्रपात है ये स्थित है जाम्बेजी नदी पे। तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी किया है उनका आंसर सही होगा। एक बार फिर से बोल रहा हूँ, सभी आंसर कमेंट कीजिए, सभी के आंसर लास्ट में पढ़ता हूँ। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक मरुस्थल नहीं है? Which one of the following is not a desert? अब यहाँ पे आप देख सकते हैं थारू, कालाहारी, सहारा, गोबी, ये चार नाम दिए हैं। तो आपको पता है थारू एक जनजाति का नाम है, ये एक मरुस्थल नहीं होता है। कालाहारी, सहारा, गोबी ये तीनों ही मरुस्थल हैं, तो थारू आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी कवि थे? Amir Khusro was the court poet of which ruler? अब यहाँ पे जो अमीर खुसरो है ना वो अलाउद्दीन खिलजी शासक का दरबारी कवि थे। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या करोगे आप? ऑप्शन बी अगर आप आंसर दे रहे हो तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, कथक कहाँ की नृत्य शैली है? बताइए, where is Kathak dance style? तो अगर आप आंसर कर रहे हैं नॉर्थ इंडिया को तो आपका आंसर सही है। जो कथक है ये दोस्तों उत्तरी भारत का नृत्य शैली है, स्पेशली उत्तर प्रदेश में किया जाता है। Option D is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में दिया है कि when was the Book Das Kapital written by Karl Marx published. जो कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखी पुस्तक है जिसका नाम है दास कैपिटल, ये कब प्रकाशित हुई थी ये बताना है। तो ये प्रकाशित हुई थी 1867, 1867 में। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बद्रीनाथ धाम कहाँ पर अवस्थित है? Where is Badrinath Dham located? तो इसका आंसर क्या होगा? उत्तराखंड, यूके। यूके ये वाला यूनाइटेड किंगडम नहीं है, यूके उत्तराखंड, ठीक है। तो उत्तराखंड में आपका बद्रीनाथ धाम स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ल्यूमेन किसका मात्रक होता है? हुज यूनिट is lumen? तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। अगर यहाँ पे ल्यूमेन पूछा है तो लाइट फ्लक्स आपका करेक्ट होगा, ज्योति फ्लक्स इसे बोलते हैं हिंदी में। ये ल्यूमेन जो है ये ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है। Option B is the right answer. Next question देखिए, किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? At what temperature is the density of water maximum? तो ये होता है 4 डिग्री सेल्सियस पे जो है ना तापमान पर जल का घनत्व सबसे मैक्सिमम होता है। Option D is the right answer. Next question आपके स्क्रीन पे दिया है, बताइए क्या होगा इसका आंसर। क्वेश्चन में दिया है कि जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ ऊष्मा पाकर द्रव्य में बदलता है उसे क्या कहते हैं? The temperature at which a solid material converts heat into liquid is called, इसे हम बोलेंगे मेल्टिंग पॉइंट, गलनांक। ऑप्शन बी जो भी आंसर दे रहे हैं उनका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में कितने समय तक रहता है? How long does the effect of sound last in the human ear? तो ये जो रहता है ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में वो एक बटा दस सेकंड तक रहता है, one by ten second. Option B is the right answer. Next question दिया है, प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे क्या कहेंगे? Light is made up of small particles, it is called photon. इसे हम फोटोन कहते हैं। ऑप्शन डी अगर आप आंसर दे रहे हो कमेंट में तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, बताइए क्या आंसर होगा इसका। क्वेश्चन में पूछा है कि 100 साल का जो युद्ध है ना वो किनके बीच लड़ा गया था। अब देखिए दोस्तों, 100 साल का युद्ध बिटवीन, अ, जो, अ, हुआ था वो हुआ था फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में। तो आंसर क्या करेंगे? ऑप्शन बी, फ्रांस और इंग्लैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन में पूछा है कि एक नॉटिकल मील बराबर होती है, 1 नॉटिकल माइल इक्वल्स टू, तो ये कित-, ये किसके बराबर होगा? ये 1.85, एक दशमलव आठ पाँच किलोमीटर के बराबर होगा। Option C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, दूध का पीएच मान लगभग कितना होता है? Approximately what is the pH value of milk. अब यहाँ पे लगभग पूछा है तो एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं हम बताएंगे, लगभग होता है पॉइंट फोर के बीच में। Option B is the correct answer. Next question देखिए, आधुनिक आवर्त नियम का जो प्रतिपादन है वो किसने किया? Who propounded the modern periodic law. तो यहाँ पे जो आधुनिक जो आवर्त का नियम था उसे दोस्तों प्रोपाउंड किया था मोजले ने। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D is the correct answer. Next question है, लोहा प्रचुर मात्रा में किसमें देखने को मिलता है? चार ऑप्शन दिए हैं, बताइए उनमें से। Iron is found in plenty of green vegetables, जो हरी सब्जियां होती हैं ना उसमें हमें आयरन की प्रचुर मात्रा देखने को मिलती है। ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, चीन की ग्रेट वॉल का निर्माण किसने करवाया था? Who built the Great Wall of China? तो इसका निर्माण हुआ था she Huang T के द्वारा। तो right answer is option C. Next question देखिए, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? Which of the following gases is used in cigarette lighters? तो जो सिगरेट का लाइटर होता है उसमें ब्यूटेन गैस का यूज किया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे काली मौत कहते हैं? What is called black death? Black death जो है ये प्लेग को कह, कहा जाता है। तो राइट आंसर कर लीजिए ऑप्शन बी को। अगला क्वेश्चन है, गाजर किस विटामिन का समृद्ध होता है? जो कैरेट्स है ना, carrots are rich in which vitamin? तो ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है हमें विटामिन ए में। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी रोग। अगला क्वेश्चन है, पेस मेकर का संबंध किससे होता है? With whom is the pacemaker related? तो पेस मेकर का संबंध है हृदय, हार्ट से। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और आज का होमवर्क क्वेश्चन आपके लिए, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। होमवर्क क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन है, who is the originator of the principle of mutation? उत्परिवर्तन के सिद्धांत के जन्मदाता कौन है? जिनको भी इसका आंसर मालूम है जरूर कमेंट कीजिए, सभी के कमेंट लास्ट में पढ़ूंगा। और वीडियो में कितना स्कोर आपसे बना है वो भी कमेंट कीजिए। वीडियो को जिन्होंने भी अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक के साथ एंड कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा सभी दोस्तों तक वीडियो को पहुंचाने के लिए। ऐसी वीडियो रोजाना देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। मैं मिलता हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।